हेलो फ्रेंड्स, थ्रिलर मुवीज तो सभी को देखना पसंद है, लेकिन हम जब भी साइकोपेथिक थ्रिलर मुवीज के बारे में बात करते हैं, तो हम कुछ जादा ही एक्सेटेड हो जाते हैं ठीक उसी तरह, आज हम जानेंगे कुछ ऐसे ही इंट्रेस्टिंग साइकोपेथिक थ्रिलर मुवीज के बारे में, तो चलिए जानते हैं कि कौन-कौन से ऐसे इंट्रेस्टिंग मुवीज हैं आज के हमारे इस टॉप 10 काउंडाउन में, तो चलिए शुरू करते हैं आज का हम पर फ़र जाती हैं, और उनके ओपर बहुत सारे क्रिमिलर चार्जर्ज भी दिए जाते हैं मॉवी में के लास्ट तक वो सभी उस चार्जर से निकल पाते हैं या फिर उस टारगेटट Sie nichal पाते हैं या फिर नहीं निकल पाते हैं इस मुवी में बढ़ी अच्छी तरह से पाई जाती है और उन serial killer activity के पीछे last में एक psychopathy killer रहता है मुवी में के last तक detective उस psychopathy killer को पकड़ पाते हैं या फिर नहीं पाते हैं और इस movie को mdb rating देती है 10 में 5.8 Bloodline, movie release की गएती 2018 में और movie based है psychological horror and thriller activity के उपर Movie की story शुरू होती है even से जो कि अपने बच्पन में बहुत सताय जाते थे या फिर कह सकते हैं कि उनकी बच्पन की जितने भी memories थी सभी की सभी dark memories थी और वो उस memories से निकल नहीं पाते हैं जब वो बड़े होयाते हैं तो उन्हें हमेसा ये लगता है कि उनके बच्चे को भी कोई नुक्सान पहुचाने वाला है और वो उन सभी लोगों को मार देते हैं Movie इसी कोबर बेस करके बनी है movie thriller और psychological activity से भरी बड़ी है और इस movie का एनड़ी रेटिंग देती है 10 में 5.9 No.7 In the Shadow of the Moon Movie release की गेती 2019 में और movie based है mystery and thriller activity के उपर Movie की story शुरू होती है अचानक से ही शहर में serial killer activity पाई जाती है और ठीक 9 साल के बाद वही same killing फिर से repeat होती है Movie इसी कोबर बेस करके बनी है कि क्या last तक detective उस serial killer को पकड़ पाते हैं या फिर नहीं पकड़ पाते हैं और इस movie का मड़ी रेटिंग देती है 10 में 6.2 No.6 Fight Club Movie release की गए थी 1999 में और Movie based है drama and action and thriller activity के ओपर Movie की story शुरू होती है The narrator से जो की एक cancer patient है और वो start करते हैं अपने मानसी तनाव को दूर करने के लिए एक fight club Movie में क्या last तक वो fight club को ठीक ठाक चला पाते हैं या फिर नहीं चला पाते हैं Even इसकी ending जब आप देखेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा interesting लगेगी ये movie और इस movie को IMDb rating देती है 10 में 8.8 No.5 Secret Window Movie release की गए थी 2004 में और Movie based है mystery and thriller activity के ओपर Movie की story शुरू होती है Mort Rennie से जो की एक writer है और वो अंदर ही अंदर एक मानसी तनाव भी रहते हैं फिर कह सकते हैं कि वो हमेशा ही अपने आपको अकेला पाते हैं और उस अकेले पन को दूर करने के लिए वो लिखते हैं लेकिन इसी बीच उनके सामने कुछ अर्जीब और गरीब incident भी घटती है वो incident क्या है इस movie में बड़ी अच्छी तरह से दिखाई गई है और इस movie को IMDb rating देती है 10 में 6.6 लेकिन movie में आप जब इसकी ending देखेंगे तो आपको कुछ अलग ही नजारा नजर आएगा इस movie में और इस movie को IMDb rating देती है 10 में 8.1 movie की storyline एकदम ही different है प्लस इसकी ending आपको बहुत जादा interesting लगेगी movie release की गएती 1998 में और movie based drama and thriller activity के ओपर movie की story शुरू होती है Steven से जो की एक millionaire industrialist है लेकिन उन्हें अचानक सही पता चलता है कि उनकी wife का किसी दूसरे के साथ affair है और वो अपनी wife को मारना चाते हैं लेकिन उसके मौत की दृष्य को अपने आखों के सामने होते देखना चाते है movie में के ये सभी चीज़े possible हो पाती है या फिर नहीं हो पाती है और इस movie को IMDb rating देती है 10 में 6.5 नमबर 2, Saw movie की first part release की गए थी 2004 में और movie based है mystery crime and thriller activity के ओपर movie की story शुरू होती है एक deadliest game से जिसमें आपको सही सही answer देना होता है या फिर आपको वो task complete करना होता है और सभी के सभी part बहुत ही insane और thriller activity से भरी पड़े हैं और इस movie को IMDb rating देती है 10 में 7.6 और लास्ट और नमबर 1 पर बात करेंगे जोकर movie को release की गई थी 2019 में और movie based है drama thriller and mystery activity के ओपर movie की story शुरू होती है एक आदमी से जो की भीड में भी अपने आपको अकेला पाता है या फिर कह सकते हैं कि Gotham City में वो हमेशा ही अपने आपको अकेला पाता है इस अकेले पन को दूर करने के लिए वो कौन सी हद पार करता है इस movie में पर अच्छी तरह से दिखाए गई है movie super hit रही है प्लस इसके storyline भी one of the best रही है और इस movie को IMDb rating देती है 10 में 9 तो friends उमीद करता हूँ कि आपको आज का countdown पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो please मेरे channel को subscribe करें लाइक बटन जरू दबाए और comment हमसे जरू शेयर करें तो फिर मिलते हैं ने वीडियो के साथ ने countdown के साथ खुश रही है healthy रही है good bye